Free subscribe कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ रोज पाएँ ऑसम नॉलेज वीडियोस।
दोस्तों, वेबसाइट caching क्या होती है, इसका फ़ायदा क्या है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, क्यों इसका इस्तेमाल किया जाता है और होती क्या है, इसका सिंपल मतलब क्या है, कैसे काम करती है, ये सारी की सारी बातें छोटे वीडियो में मोटे-मोटे तौर पे बताता हूँ। देखते रहिए इस वीडियो को आगे। मेरा नाम है हुसैन, आप देख रहे हैं Jawabibaba चैनल। Let's begin. दोस्तों, देसी भाषा में, सिंपल भाषा में वेबसाइट caching जुगाड़ है। अगर मैं इसको जुगाड़ कहूँ तो गलत नहीं होगा। और ये ऐसा जुगाड़ है, इतना ज़्यादा सक्सेसफुल जुगाड़ है कि world wide as a sure shot measure ये यूज़ होता है, जिससे कि क्लाइंट को यानी कि यूज़र को एक सर्विस क्विकली दी जा सके। सर्विस चाहे वो कोई वेबसाइट दिखाना हो या कोई इंटरनेट बेस्ड आप सर्विस दे रहे हैं थ्रू वेबसाइट या थ्रू एन एप्लीकेशन, आप फास्ट उसको दे सकते हैं, क्विकर दे सकते हैं। आप फ़ायदे में क्योंकि आपके यूज़, आपका यूज़र फ़ायदे में, और साथ ही साथ आप बैंडविड्थ कॉस्ट भी बचाते हैं। कैसे बचाते हैं, पैसे बचाते हैं, कैसे बचाते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ, समझाता हूँ कि होती क्या है वेबसाइट caching और ज़्यादा आसान तरीके से। मान लो कंप्यूटर की cache मेमोरी होती है, आप ये तो समझते हो ना, कंप्यूटर की cache मेमोरी क्या होती है, ब्राउज़र की cache मेमोरी क्या होती है कि उसने कुछ पहली बार करा तो थोड़ा टाइम लगा, लेकिन फिर उसने उसको cache मेमोरी में सेव कर लिया, जिससे कि जब दोबारा उस चीज़ को खोला तो कम टाइम लगा। क्यों? क्योंकि cache मेमोरी में कुछ कंटेंट उसने सेव कर लिया तो नेक्स्ट टाइम वो जल्दी खुला। तो वेबसाइट caching का भी यही हिसाब है। मान लो मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि what is two in two, what is two plus two, तो जब आपसे ये सवाल पहली बार किया होगा किसी ने, जब आप बच्चे होगे, तब आपने ज़रूर इसको कैलकुलेट करा होगा कि टू प्लस टू कितने होते हैं, तब आपने बताया होगा फोर। आज की डेट में आपको ये कैलकुलेट नहीं करना पड़ता, सबको पता है आसान, दो और दो चार, आपने फटाफट बता दिया। अगर आपसे पूछा जाए कि two into four three seven five nine three five two seven three कितना होता है, तो पहले तो आप इसको ध्यान से सुनोगे, फिर आप इसको कैलकुलेट करोगे, एकदम से नहीं बता पाओगे। लेकिन एक बार बताने के बाद अगर आपसे बीस लोग बीस बार यही सवाल पूछें तो आप बता दोगे। कैसे बता दोगे? क्योंकि आपके दिमाग में कहीं ना कहीं cache मेमोरी में ये सेव हो गया है। आपने दो बातें नोट करी हैं आपके दिमाग ने, एक कि मैं पहले भी इसको पता चक, पता इस इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर चुका हूँ, पता लगा चुका हूँ, तो ये मेरे दिमाग में है कहीं। और दूसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरी बात ये कि मैंने कहा बीस लोग आपसे बीस बार पूछें, मतलब ये कि अगर आपको ये पता लग जाए कि ज़्यादा लोग ज़्यादा बार इसको पूछ रहे हैं तो आप इसको ज़्यादा ध्यान से अपने cache मेमोरी में रखोगे, एक्सेसिबल जगह रखोगे, जिससे कि आप दोबारा इसको आंसर को फटाफट दे पाओ। टू प्लस टू आप इतनी बार अपनी ज़िंदगी में कर चुके हो बचपने में ही कि वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांगली तरीके से आपके दिमाग के cache मेमोरी में सेव्ड है। बस ये सेम कॉन्सेप्ट आप इंटरनेट caching में, वेबसाइट caching में लगा लो। वेबसाइट caching में क्या होता है, बहुत मच्छर है यहाँ पे। वेबसाइट caching में क्या होता है कि एक ओरिजिनल सर्वर जो कि एक वेबसाइट होस्ट कर रहा है जो दुनिया में कहीं पर भी है, आप हो क्लाइंट, आपने उस वेबसाइट को खोलने के लिए ब्राउज़र में डाला, उससे पहले ज़िंदगी में कभी नहीं खोली थी वो वेबसाइट, उस वेबसाइट को खोलने के लिए ब्राउज़र में लिखा, पहली बार आपने जब वो वेबसाइट खोली तो ओरिजिनल सर्वर से आपने वो कंटेंट आप, आपके क्लाइंट सिस्टम ने वो पुल किया। इट टुक सम टाइम, थोड़ा सा टाइम लगा, और टाइम नहीं, थोड़ा सा टाइम लगा, जो भी तीन चार पाँच सेकंड हुए वो वेबसाइट लोड हुई। लेकिन यहाँ पर वो एक proxy server के थ्रू राउट हुई, यानी कि ओरिजिनल सर्वर ने वो कंटेंट आपके सिस्टम में दिया, डायरेक्ट नहीं, via a proxy server, via a cache server. तो हुआ क्या, ओरिजिनल सर्वर से वो पेज, जो वेबसाइट का जो भी कंटेंट है, वो उस cache server में गया, cache server से आपके सिस्टम में आया और उस cache server को उस कंटेंट को रखने का एक अपॉर्चुनिटी मिली। It is an opportunity for that cache server to save that page in its memory. अब जब नेक्स्ट टाइम आप जब वो सेम पेज खोलोगे तो आपका जो सिस्टम है वो ओरिजिनल सर्वर से बात नहीं करेगा, पहले वो इस cache server से बात करेगा और जो भी कंटेंट, स्टैटिक कंटेंट इसमें सेव्ड है वो पहले वो वहाँ से उठाएगा। अब की बार वो जल्दी उठेगा, अब की बार वो जल्दी खुलेगा, ठीक है। और आपकी वेबसाइट एज अ यूज़र आप नोटिस करोगे कि फास्टर खुल रही है, जल्दी खुल रही है। ओरिजिनल सर्वर का, यानी कि जो वेबसाइट ओनर है, जो एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर है, उसका क्या फ़ायदा हुआ? उसका फ़ायदा आपके फ़ायदे में है कि आपने जल्दी से वेबसाइट खोल ली, इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है। बहुत सारे यूज़र्स को आप अगर जल्दी सर्विस दे रहे हो तो आपसे खुश होंगे, आपकी सर्विस बार बार यूज़ करेंगे। तो उसका फ़ायदा ये हुआ कि आप, आप उसने अपने कस्टमर को खुश किया, अपनी सर्विस फास्ट प्रोवाइड करी है, उसकी वेबसाइट जल्द जल्दी खुल रही है, मतलब ज़्यादा खुल रही है, ज़्यादा लोग यूज़ कर पाएंगे। दूसरा, उसने बैंडविड्थ कॉस्ट में भी सेव किया। क्यों? क्योंकि अपने स्टैटिक कंटेंट को, जो कंटेंट बार बार चेंज नहीं हो रहा, स्टैटिक का मतलब वो वही रह रहा है, ऐसे कंटेंट को जो चेंज नहीं होता बार बार, उस कंटेंट को एक proxy server में सेव करवा के उस, उसने बार बार उस कंटेंट पे बैंडविड्थ खर्च होने से बचा लिया, ठीक है। यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ, आप ध्यान दीजिएगा कि मैं एग्जाम्पल तो एक यूज़र का दे रहा हूँ, लेकिन आप ये समझिए कि उस एक यूज़र जैसे लाखों यूज़र जब सेम वेबसाइट खोलते हैं तो कितनी बैंडविड्थ खर्च होती है। ओरिजिनल सर्वर बैंडविड्थ के लिए पे करता है, जितना भी वो डेटा अपलोड करवा रहा है, डाउनलोड करवा रहा है, क्लाइंट को अपने सिस्टम से अपलोड कर रहा है, उस पर बैंडविड्थ के उसको पैसे लगते हैं। स्टैटिक कंटेंट अगर वो एक cache server की बदौलत सेव करवा पाए, so it will, the original server owner will save very significant amount of money. यहाँ पे मैं नंबर इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि नंबर में will vary as per the size of the business, but अगर हम लार्ज बिजनेस की बात करें जो लाखों विजिटर्स को you know cater कर रहा है, significant amount of data will be saved, significant amount of money will be saved. ठीक है, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट उस बैंडविड्थ का पैसा दोगे तो nobody gets into that route. ठीक है, बहुत वो बहुत महंगा पड़ता है। cache सर्विस cache server यहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में लाया जाता है। cache server की खासियत क्या है कि ओरिजिनल सर्वर से कनेक्टेड है, रेगुलर टाइम ऑफ इंटरवल ये चेक कर रहा है कि स्टैटिक पेज में क्या क्या चेंज हो रहा है, स्टैटिक कंटेंट में क्या क्या चेंज हो, चेंज हो रहा है। जो भी कैशेबल कंटेंट है एक बार इसके पास आया, इसमें रह गया। अब ये पीरियोडिक टाइम इंटरवल पे चेक कर रहा है कि उसमें कोई चेंज है क्या, उसमें कोई चेंज है क्या, उसमें कोई चेंज है क्या। चेंज आता है तो फटाफट ये उसको भी सेव कर लेता है, ठीक है, जिससे यूज़र को मोस्ट रेलेवेंट इंफॉर्मेशन मिल सके। जब भी आप कोई वेबसाइट खोलते हो, ज़्यादातर अगर सरकारी वेबसाइट नहीं है तो ज़्यादातर उस वेबसाइट पे दो तरीके का कंटेंट आप मान लो जो होता है, वो होता है, एक होता है स्टैटिक, एक होता है डायनामिक। स्टैटिक का मतलब उस वेबसाइट के कुछ पार्ट्स हैं जो हमेशा वैसे ही रहते हैं सालों, उसमें चेंज की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे वेबसाइट में ऊपर लिखा है, बैनर लगा हुआ है, उसमें वेबसाइट का नाम लिखा हुआ है, उस वेबसाइट के नीचे कुछ लिंक्स हैं, देखोगे वो सालों तक वैसे ही रहते हैं या बहुत लंबे अरसे तक वैसे ही रहते हैं, उसमें बार बार चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। फिर कुछ होता है डायनामिक कंटेंट जो कि मेन बॉडी पे होता है, उसमें टाइम टू टाइम कुछ चेंजेस होते रहते हैं, ठीक है, डिपेंड करता है वेबसाइट किस तरीके का सर्विस दे रही है। कुछ अगर सेल वाली वेबसाइट है, कुछ बेच रही है तो हर दिन ही कुछ ना कुछ उस पर मेन बॉडी में चेंज होगा। तो कुल मिला के दो टाइप की कंटेंट होते हैं। अमेज़न की वेबसाइट ले लो, जो ऊपर अमेज़न लिखा है वो तो सेम वैसे ही लिखा है, हमेशा ही वैसे ही लिखा रहेगा। मैं बहुत एक छोटा एग्जांपल दे रहा हूँ, लेकिन नीचे जो आप देखते हो, जो जो ऑफर्स आ रही हैं वो बार बार चेंज हो रही हैं, हर चार घंटे में चेंज हो रही हैं। तो स्टैटिक कंटेंट तो सेम रहता है, डायनामिक कंटेंट जो चेंज होता रहता है। तो अब जब एक ओरिजिनल सर्वर एक cache server या proxy server यूज़ कर रहा है तो proxy server में स्टैटिक कंटेंट सबसे पहले सेव हो रहा है, ठीक है, जिससे कि स्टैटिक कंटेंट जल्दी से किसी यूज़र को प्रोवाइड कराया जा सके। अब यूज़र को, क्लाइंट को सिर्फ डायनामिक कंटेंट वहाँ से ओरिजिनल सर्वर से पुल करना पड़ रहा है, और वो भी डायनामिक कंटेंट भी डायनामिक कंटेंट भी ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो हर मिनट चेंज हो रहा है। अगर वो चार घंटे के लिए भी cache करने की उसमें पॉसिबिलिटी है तो वो चार घंटे के लिए भी cache कर लेगा, ठीक है। तो ये होता है कॉन्सेप्ट वेबसाइट caching का। अब वेबसाइट caching क्या होती है आप ये समझ गए, वेबसाइट caching का फ़ायदा क्या है ये भी समझ गए। caching मोटा मोटा क्लाइंट को फ़ायदा, यानी कि एज अ यूज़र आपको फ़ायदा, जल्दी से वेबसाइट खुल गई, जल्दी से वेबसाइट सर्विस यूज़ करने में आपको मिल रही है।
उसका ओनर का तो बहुत ही बड़ा फ़ायदा है कि भाई उसको ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर मिल रहे हैं, उनकी सर्विस जल्दी मिल रही है, उसका बिजनेस बढ़ रहा है और उसके पैसे भी बच रहे हैं, बैंडविड्थ चार्जेस भी बच रहे हैं। तो इसलिए इसका यूज़ होता है बहुत बड़े पैमाने पे दुनिया में हर जगह।